हेलो फ्रेंड्स, आज मैं महिलाओं से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आई हूँ। जी हाँ, ये गंदी सी काली पायलों को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। आज मैं आपको एक ऐसी खास ट्रिक बताने वाली हूँ जिसका यूज़ करके आप कितनी भी गंदी, कितनी भी काली पायल हो, चांदी हो, बिछिया हो या चांदी की चेन, कोई भी चांदी का बर्तन या ज्वेलरी हो, उसको एकदम नए जैसा चमका सकते हैं, वो भी बिना मेहनत के मिनटों में। जब भी हमारी कोई भी ज्वेलरी ख़राब हो जाती है तो आप सुनार के पास पॉलिश के लिए दे देते हैं, साफ़ करने के लिए दे देते हैं, तो वो एकदम बिल्कुल उसको नया जैसा कर देते हैं। तो पर आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा तरीका जिससे आप अपने घर पर ही आसानी से पुरानी काली पायल को एकदम नया जैसा कर सकते हैं। दिखाती हूँ मैं जादू कि कैसे। ये देखिए, ये वही पायल है जो मैंने अभी आपको दिखाई थी और अब आप रिज़ल्ट देख सकते हैं। मैंने इसको साफ़ करने के बाद बिल्कुल एकदम नए जैसा कर दिया है, है ना जादू। और मैंने इसको घर पर ही किया है कुछ सामानों से, बहुत आसान तरीके से। तो अगर आप भी चाह रहे हैं कि आपकी काली और पुरानी पायल एकदम नए जैसी साफ़ हो जाए, चमकने लग जाए, उसके लिए वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप करे एंड तक, और मेरी बताई हुई बातों को फॉलो कीजिएगा। तो चलिए बिना देर करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ एक कपल, मतलब कि एक पेयर पायल साफ़ कर रही हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर छोटे ही बर्तन का यूज़ किया है। अगर आप चांदी के ढेर सारे जेवर या बर्तन साफ़ कर रहे हैं तो आप ज़्यादा पानी का यूज़ कर सकते हैं। एक बर्तन ले लेना है, उसमें मैंने यहाँ पे डाला आधा गिलास पानी। अभी हमें इसको उबलने देना है। ये देखिए इस तरह से पानी अच्छे से जब गर्म हो जाएगा ना, तब हमें इसमें डालना है चाय पत्ती। जी हाँ, चाय पत्ती का यूज़ आपने चाय बनाने के लिए तो कई बार किया होगा, पर आज हम इसको पायल को साफ़ करने के लिए करेंगे। तो चाय पत्ती में यहाँ पर हल्का सा उबाल आने लग गया है। तो यहाँ पर हम चाय नहीं बना रहे हैं, हम इससे कुछ और करने वाले हैं। तो चाय पत्ती यहाँ पर जब उबलने लग जाएगी तो यहाँ पर आधा चम्मच हमें डाल देना है कोई भी डिटर्जेंट, जिससे आप कपड़े साफ़ करते हैं। अगर आप डिटर्जेंट नहीं डालना चाह रहे हैं तो यहाँ पर आप शैम्पू का यूज़ भी कर सकते हैं, बट डिटर्जेंट से बहुत ही बढ़िया सा रिज़ल्ट आता है। आप चाहे तो कोई डिश वॉश जो हम होता है लिक्विड वाला, वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस मैंने यहाँ पर दोनों चीज़ों को कर दिया है मिक्स और इसको हल्का हल्का सा उबाल आने देना है। एक चीज़ का ध्यान और रखना है कि पानी आपको कम ही लेना है। मैंने पानी कम इसलिए लिया था ताकि जब इसमें उबाल आता है ना, और डिटर्जेंट डालने के बाद तो इसमें तेज़ उबाल आने लग जाता है, तो पानी हमारा फैले ना। तो बस पानी कम लेना है। अच्छे से उबाल आने लग गए हैं तो हमें डाल देना है यहाँ पर हमारी पायल, जो कि बिल्कुल काली हुई है। ये देखिए पुरानी सी काली जो पायल हमारी बहुत ज़्यादा गंदी हो गई है, उसको हमें इसमें डाल देना है।
अब यहाँ पे क्या करना है, इसमें डालना है एक और ख़ास इंग्रेडिएंट, जिससे कि ये पायल बहुत ही ज़्यादा तुरंत चमकने लग जाएगी। और मैं आपको रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी कि एक और मैजिक वाला जो मैं चीज़ है वो डालूँगी। तो ये है विनेगर। मैंने यहाँ पर विनेगर का यूज़ किया है, एक चम्मच डालती ही देखिए कैसा पानी में उफान आने लग गया है। अगर आप विनेगर नहीं डाल रहे हैं, आपके पास विनेगर नहीं है, तो आप यहाँ पर आधे नींबू का रस डाल सकते हैं। और देखिए मैंने बोला था ना, डालते ही रिज़ल्ट पायल में एकदम से शाइन आ गई है। तो इसका बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट आता है। और इस तरीके से आप एक बार ट्राई करके देखिएगा ये वाला ट्रिक, और इस तरीके से पायल साफ़ करके देखिएगा, आप तुरंत रिज़ल्ट देख लेंगे। और हमेशा इसी तरीके से पायल साफ़ करेंगे। अब हमें इसको अच्छे से चार से पाँच मिनट तक उबलने देना है। चार से पाँच मिनट के बाद यहाँ पे बहुत ही बढ़िया से पायल, पहले तो मतलब जैसे ही हम विनेगर या नींबू का रस डालते हैं ना, तो इसमें बहुत ही बढ़िया सी शाइन आ जाती है। ये देखिए, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये वही गंदी वाली पायल नहीं, आप सोचे कि यार कोई और डाल दी है या साफ़ की हुई नई पायल डाल दी है, तो इसलिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि यही वही वाली पायल है जो स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाई थी, जो एकदम काली है। अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से उबलने देना है तीन से चार मिनट के लिए। और बहुत ज़्यादा कोई चीज़ काली है ना तो उसको पाँच से छः मिनट तक आप उबलने दीजिएगा। दोनों तरफ से इसका जो मैल है ना वो गलने लग जाएगा, जो कालापन पड़ा है वो साफ़ होने लग जाएगा। डिटर्जेंट से और चाय पत्ती से इसमें बहुत ही बढ़िया सी चमक आ जाएगी। साथ ही साथ विनेगर है ये ना, इसको नए जैसा बनाने का काम करेगा। लगभग इसको मैंने तीन से चार मिनट तक अच्छे से उबाल लिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो पायल है उसको निकाल लेना है। सावधानी से निकालिएगा क्योंकि यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। तो बस हमें इसको फ्लेम को कर देना है ऑफ और यहाँ पर हमें निकाल लेना है पायल। अब आता है बहुत ही इम्पोर्टेंट काम। तो देखिए जो हमने पानी जिसमें उबाला था उसको मैंने यहाँ पर एक कटोरी में निकाल लिया है। उसके बाद यहाँ पे लेना है एक ब्रश, कोई भी पुराना ब्रश ले लीजिएगा जिससे आप बर्तन वगैरह साफ़ करते हैं, और उससे इसी पानी से हमें इन पायलों को अच्छे से साफ़ करना है। साफ़ करने के लिए ब्रश का यूज़ करेंगे और इससे इस तरीके से धीरे-धीरे हम इसको रगड़ेंगे। इस पानी से पायल बहुत जल्दी से साफ़ हो जाएंगी। जो भी मैल और जो धूल वगैरह पायल के अंदर चली जाती है, जो डिज़ाइन में चली जाती है, नग वगैरह लगा होता है वहाँ चली जाती है, तो सारी निकल जाएगी। और आप देखेंगे कि थोड़ी देर में आपकी पायल बहुत ही बढ़िया से साफ़ हो जाएंगी। इसमें ढेर सारी मेहनत की ज़रूरत नहीं होती है, बहुत ज़्यादा ताकत लगाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आराम से ये साफ़ हो जाती हैं। तो ऊपर से और नीचे की साइड से भी हमें इसको अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि नीचे की साइड भी बहुत ज़्यादा डस्ट और कालापन जो होता है वो लग जाता है। क्योंकि डेली भी अगर हम पायल वगैरह पहनते हैं तो डेली हम इनको साफ़ नहीं कर पाते हैं, तो इस तरीके से हमें इसको साफ़ कर लेना है। और एक और चीज़ रहती है, आप पायल पहनते हैं डेली यूज़ में तो आप ज़्यादा नहीं तो हफ्ते में एक बार यूँ ही इनको ऐसे नहाते टाइम भी अगर आप ब्रश से साफ़ कर लेते हैं ना, तो भी आपकी पायल इतनी ज़्यादा गंदी नहीं होती है। तो इस तरीके से डिज़ाइन के अंदर हमें बहुत अच्छे से इसको साफ़ करना है, जिससे कि अब एकदम चमकने लग जाएगी नए के जैसी।
ये देखिए, और एक और बात फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर ये वीडियो और ये टिप्स आपको थोड़ी भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो देखिए, दोनों पायलों को हमें इसी तरीके से बहुत अच्छे से रगड़ लेना है। और देखिए, मैंने दोनों पायल बहुत अच्छे से रगड़ करके साफ़ कर ली है। अब हमें इसको वॉश करना है। तो वॉश करने के लिए साफ़ पानी का यूज़ करना है। ये मैंने अभी पायल में जो गंदा पानी लगा हुआ है, क्योंकि जो चाय पत्ती के कारण ब्लैक पानी था, तो इस तरीके से अच्छे से हमें इसको साफ़ करना है। आप इस तरीके से चांदी की बिछिया, पायल, चेन या चांदी के बर्तन जो पुराने से पुराने हों और बिल्कुल काले हों, उनको भी एकदम नए जैसा कर सकते हैं। तो ये देखिए रिज़ल्ट कितनी बढ़िया नए जैसे साफ़ हो गई है। अभी हम इसको एक से दो बार और वॉश करेंगे तो उसके बाद आप देखेंगे जादुई रिज़ल्ट कि एकदम काली पड़ी हुई पायल कितने बढ़िया से साफ़ हो गई है। तो ये देखिए, यहाँ पर जो बिल्कुल मैल लगा हुआ था, अंदर धूल जम गई थी, वो सारी की सारी निकल चुकी है और हमारी पायल एकदम से साफ़ हो गई है। तो मैं अभी इसको एक से दो बार और अच्छे पानी से वॉश करूँगी। तो मैंने यहाँ पर अभी इसको एक कटोरी में निकाल लिया है और इसको एक से दो बार और वॉश करूँगी। उसके बाद मैं दिखाऊँगी रिज़ल्ट कि हमारी जो पुरानी पायल थी कितने बढ़िया से नए जैसे साफ़ हो गई है। ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं इसकी शाइन कितनी बढ़िया से साफ़ हो गई है और बिल्कुल भी कालापन इसमें नहीं दिख रहा है। इसकी जो डिज़ाइन पहले काले होने के कारण बिल्कुल नहीं दिख रही थी, एकदम साफ़ नज़र आ रही है। तो देखिए, बिल्कुल भी अंदर से कालापन नहीं है, एकदम नए के जैसे ये चमक गई है और बहुत अच्छे से साफ़ हो गई है। सो फ्रेंड्स, अगर आपकी भी पायल या बिछिया कुछ भी इस तरीके से काला हो गया है तो आप आसानी से घर पे इनको साफ़ कर सकते हैं, एकदम नए जैसा बना सकते हैं। दो से तीन चीज़ों से ही हम इसको साफ़ कर लेंगे। अच्छे से धोने के बाद हमें यहाँ पर एक साफ़ कपड़े से इसको पोंछ लेना है। और एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि आप जब भी पायल या चांदी की कोई भी ज्वेलरी रखें तो उसको पॉलीथीन में अच्छे से पैक करके रखिएगा, इससे वो बिल्कुल भी काली नहीं पड़ती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एकदम काली वाली पायल थी कितनी बढ़िया से चमक गई है, एकदम नए के जैसे दिखने लग गई है। ये देखिए, बिल्कुल साफ़ हो चुकी है, यहाँ पर कोई भी गंदगी नज़र नहीं आ रही है। तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।